हेलो, मैं हूं नवनीत, स्वागत है आप सभी का The Minus Plus पे। The Minus Plus के बेसिक का जो सीरीज है उस सीरीज के नए वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं Circle के बारे में, वृत्त के बारे में कि Circle में क्या सब चीज़ें होती है और क्या सब चीज़ निकालना पड़ता है, कितने टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, सारी बातें करेंगे इस वीडियो में। सीखने के लिए वीडियो को बस आप पूरा देखिए बिना स्किप किए हुए। अब चलते हैं सीधे Circle पे कि क्या होता है। पहले टर्म को समझेंगे कि केंद्र, त्रिज्या, व्यास ये सब क्या चीज़ें हैं, कैसे होती है, इस चीज़ को पहले आप समझिए। देखिए ये जो आकृति आप देख रहे हैं, ये जो शेप है, इसको Circle बोलते हैं, ठीक है। और ये जो बीच में होता है इसको बोलते हैं केंद्र, ठीक है, केंद्र। किसी खास बिंदु से एक चाप लेके जब हम आकृति खींचते हैं तो वो Circle बनता है। ये, ये Circle है, आप पहले से भी जानते होंगे, अभी भी देख लीजिए ये Circle है, ठीक है। इस Circle में बीचों बीच जो एक बिंदु होती है उसको केंद्र बोलते हैं, ठीक। अब ये केंद्र है और ये जो आप देख रहे हैं, ये गोल जो आ, जो खींचा है मैंने लाइन, ये इसको बोलते हैं परिधि। देखिए इस बिंदु को केंद्र बोलते हैं। सबसे पहले आपको टर्म समझना होगा कि केंद्र, त्रिज्या, व्यास, परिधि, क्षेत्रफल ये होता क्या है, ठीक है। उसके बाद परिधि निकालना, क्षेत्रफल निकालना, इस पर भी बात करेंगे, ठीक है। पहले देखिए इसको केंद्र बोलते हैं और डिनोट करते हैं ओ से, मतलब सूचित करते हैं ओ से। अब ये केंद्र है और ये जो है बाउंड्री जो है इसको बोलते हैं परिधि। इस बाउंड्री को क्या बोलते हैं? परिधि, ठीक। ये जो बाउंड्री है इसको परिधि बोलते हैं। अब देखिए इस केंद्र से इस परिधि तक की जो दूरी है, इस केंद्र से इस परिधि तक का जो दूरी है उसको त्रिज्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? त्रिज्या। और डिनोट करते हैं आर से। त्रिज्या मतलब radius, त्रिज्या मतलब radius, ठीक है। अब देखिए केंद्र से परिधि तक का जो दूरी है उसको क्या बोलते हैं? त्रिज्या बोलते हैं, radius बोलते हैं। त्रिज्या, radius, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के लिए। त्रिज्या हिंदी में, इंग्लिश में radius. अब देखिए केंद्र से परिधि तक का जो दूरी है, जो लंबाई है ये, इसको त्रिज्या बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए परिधि के दो बिंदु को अगर मिलाएंगे, एक बिंदु ये हो गया, अब यहां पर एक चीज देख लीजिए, ये ओ है, इसको ए मान लीजिए, तो ओ ए त्रिज्या हो गया, त्रिज्या मतलब radius. ओ ए क्या हो गया, ये पॉइंट अगर ओ है और ये पॉइंट ए है तो ओ ए जो ये लाइन है, जो रेखा है, ये त्रिज्या हो गया। अब देखिए इस पॉइंट को मानिए बी, ठीक है, इस पॉइंट को मान लेते हैं बी, तो ए से बी तक की जो दूरी है, देखिए ये हो गया आर। अब देखिए ये केंद्र है, केंद्र से परिधि तक के दूरी को क्या बोलते हैं? त्रिज्या बोलते हैं, और आर से डिनोट करते हैं। ध्यान से देखिए यहाँ पे समझिए, देखिए ये केंद्र है, केंद्र से परिधि तक का जो दूरी है उसको त्रिज्या बोलते हैं, radius बोलते हैं। ये केंद्र है, यहाँ भी परिधि तक का जो दूरी है उसको radius बोलेंगे। यहाँ से यहाँ भी नाप लीजिए, इसको radius बोलेंगे। यहाँ से यहाँ भी नाप लीजिए, इसको radius, ये भी radius. मतलब केंद्र से परिधि तक का जो दूरी है उसको radius बोलते हैं। आप कहीं भी नापेंगे तो सेम ही आएगा, क्योंकि एक ही चाप से हमने बनाया है इसको, ठीक है। अब देखिए ओ, देखिए ओ से ए तक त्रिज्या और ए से बी तक, ए बी जो है उसको व्यास बोलते हैं। व्यास किसको बोलते हैं? परिधि के दो बिंदु को मिलाएंगे केंद्र होते हुए। परिधि है ये, ये जो गोलाकार है ये परिधि है। परिधि के दो बिंदु को मिलाएंगे, ये बिंदु और ये बिंदु। लेकिन इसमें खास बात ये है कि केंद्र होते हुए, ये केंद्र है, इसको होते हुए अगर मिलाएंगे ये, तो ये जो अपने पास जो आएगा ये रेखा, इसको बोलते हैं व्यास। तो ए बी यहाँ पे व्यास हो गया। अगर देखिए परिधि के दो बिंदु को मिलाना है, अगर यहाँ से यहाँ तक मिला दिए तो ये व्यास नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि केंद्र से होते हुए जाना चाहिए। ये केंद्र है, केंद्र से होते हुए जाना चाहिए। दो बिंदु को मिलाएंगे तो केंद्र से होते हुए जाना चाहिए। इस दोनों बिंदु को मिला दिए, केंद्र से होते हुए जा रहा है तो ये व्यास हो गया। ठीक, क्या हो गया? व्यास हो गया। रुकिए, इस फिगर को थोड़ा सा साफ करते हैं और क्लीन करते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो है केंद्र है, ओ से डिनोट कर दिए। यहाँ से यहाँ तक की दूरी जो है यहाँ ए मान लिए और ये क्या हो गया अपना radius हो गया। ठीक, अब यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है इस पॉइंट को बी मानिए और यहाँ से यहाँ तक जो है ये भी radius हो गया, त्रिज्या हो गया। केंद्र से परिधि तक कहीं भी आप खींचिए तो वो radius होगा। ठीक है, अब देखिए और ए बी, ए से लेकर के बी तक का जो है ये रेखा, इसको बोलते हैं व्यास, मतलब diameter. ठीक है, डी से डिनोट करते हैं। यहां से यहां तक की जो दूरी है उसको व्यास बोलते हैं, मतलब परिधि के दो बिंदु को मिलाना है केंद्र होते हुए। ठीक है, तो ये हो गया व्यास। अब समझिए यहां से यहां तक डी है, यहां से यहां तक आर है, ये आर है। अगर आर में आर जोड़ते हैं तो डी आता है, मतलब त्रिज्या प्लस त्रिज्या बराबर व्यास, मतलब radius, ये भी radius, और इस दोनों को, इसको और इसको जोड़ दिए तो ये आ गया। ये क्या है? diameter है, मतलब व्यास है, मतलब आर प्लस आर बराबर डी। इसको नोट करिए आप, आर प्लस आर बराबर डी, आर प्लस आर बराबर डी, यानी कि टू आर बराबर डी। इसको नोट करिए।
मतलब त्रिज्या का दुगुना व्यास होता है। ये है त्रिज्या और ये यहाँ से यहाँ तक भी त्रिज्या, इसको और इसको जोड़ दिए तो व्यास आ गया। इस बात को आप समझ गए कि r plus are बराबर d, यानी कि टू आर बराबर d। तो जब भी जब भी व्यास होगा हमारे पास और त्रिज्या निकालना होगा, मतलब ये दिया रहेगा और त्रिज्या निकालना रहेगा, तो व्यास का आधा होता है त्रिज्या, मतलब ये व्यास है तो इसका आधा होगा त्रिज्या, ठीक है। आगे भी हम समझाएंगे। अब देखिए, केंद्र आप समझ गए, त्रिज्या समझ गए, व्यास भी आप समझ गए, परिधि आप समझ गए। अब क्षेत्रफल देखिए, ये जो बाउंड्री है इसके अंदर का जो क्षेत्र है, जो क्षेत्र है ये अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो वही हो जाएगा क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल। ये जो बाउंड्री है इसके अंदर का जो क्षेत्र है उसको अगर कैलकुलेट कर लेते हैं तो वही अपना क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है। केंद्र समझ गए, यहाँ पर जो है बाउंड्री के बीचों बीच जो बिंदु होता है उसको केंद्र बोलते हैं। त्रिज्या, केंद्र से परिधि तक की दूरी जो है उसको त्रिज्या बोलते हैं। व्यास, परिधि के दो बिंदु को मिलाते हैं केंद्र होते हुए, तो वो जो लंबाई होती है उसको व्यास बोलते हैं। परिधि, परिधि देखिए, मान लीजिए इस पॉइंट को मान लीजिए, यहाँ से आप चलना शुरू करिए, चलते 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 फिर यहाँ पहुंच जाइए, तो जितनी दूरी आपने तय की, देखिए यहाँ से चलना स्टार्ट किया, पूरे बाउंड्री का चक्कर लगाते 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 फिर यहाँ तक आ गए, तो जो लंबाई आपने तय की, जो दूरी आपने तय की, उसी को परिधि बोलते हैं। मतलब ये जो बाउंड्री है, बाउंड्री के लंबाई को क्या बोलते हैं, परिधि बोलते हैं। क्षेत्रफल, ये जो बाउंड्री है इसके अंदर का जो क्षेत्र है उसको क्षेत्रफल बोलते हैं, ठीक है। ये टर्म आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब चलिए इसको आप नोट करिए, साइड में रहने दीजिए, टू आर बराबर डी, ठीक। अब बोर्ड को साफ करते हैं। अब एक चीज देखिए, आर प्लस आर बराबर डी, ये आप समझ गए, टू आर बराबर डी, आर प्लस आर को टू आर लिख दिए, डी को डी ही रहने दिए। अब देखिए ये समीकरण के नियम से आर बराबर डी और ये जो दो गुना में है इस तरफ किया तो भागा में हो गया, मतलब आर बराबर डी बाई टू। मतलब जब त्रिज्या निकालना होगा, त्रिज्या मतलब radius, radius को आर से डिनोट करते हैं, जब radius निकालना होगा, त्रिज्या निकालना होगा और हमारे पास व्यास होगा तो व्यास में दो से भागा दे देंगे, मतलब व्यास का आधा कर देंगे तो त्रिज्या आ जाएगा, ठीक है। अगर हमको व्यास निकालना रहेगा, त्रिज्या रहेगा हमारे पास, तो त्रिज्या में अगर दो से गुना करेंगे तो व्यास आ जाएगा, ठीक है, इसका यही मतलब है। अब देखिए, अब एक चीज देखिए, ये Circle है, ठीक है, ये क्या है, वृत्त है, Circle है। अब सुनिए, जो टर्म अभी मैंने बताया, केंद्र, त्रिज्या, व्यास, परिधि, क्षेत्रफल, वो आप समझ गए। एक और टर्म है, जहां जहां वृत्त आएगा वहां वहां वो टर्म भी आएगा, उसको आप समझिए कि वो क्या होता है। वो है पाई।
पाई, जिसका मान होता है बाईस बटे सात या थ्री पॉइंट वन फोर। इस चीज को आप समझिए, पाई क्या होता है, पाई ये टर्म आप समझिए, ये कैलकुलेट किया हुआ मान है। पाई, पाई बराबर ये कांस्टेंट होता है, पाई, पाई का मान, मान होता है बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार दशमलव में लगभग, पाई बराबर लगभग मान है ये बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार लगभग मान है, ठीक है। अब देखिए ये क्या होता है, पाई होता क्या है, इस चीज को समझिए। वृत्त है, वृत्त है। अब देखिए ये वृत्त का जो है ए बी जो है ये व्यास है, व्यास मतलब diameter, डी से डिनोट करते हैं, और परिधि मतलब पैरामीटर। अब समझिए वृत्त है, वृत्त के परिधि पैरामीटर और व्यास मतलब diameter के अनुपात को पाई बोलते हैं। इस चीज को आप समझिए, कोई भी वृत्त है, कोई भी वृत्त है उसके परिधि और व्यास के अनुपात को, मतलब परिधि में अगर व्यास से भागा देंगे, भाग देंगे, परिधि में अगर व्यास से भाग देंगे तो पाई आएगा, परिधि में अगर व्यास से भाग देंगे तो क्या आएगा, पाई आएगा। और पाई का मान क्या आएगा, लगभग मान आएगा बाईस बटे सात या फिर, या फिर आएगा तीन दशमलव एक चार। देखिए कोई सा भी वृत्त बनाइए, छोटा से छोटा, बड़ा से बड़ा, कोई सा भी वृत्त बनाइए, अगर उसके परिधि में व्यास से भागा देंगे तो पाई आएगा, और पाई का मान क्या होता है, बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार, ठीक। पाई आप समझ गए, पाई क्या है, किसी भी वृत्त के परिधि और व्यास का अनुपात है, मतलब परिधि में व्यास से भाग देंगे तो जो मान आएगा उसको पाई बोलते हैं, ठीक है। पाई आपको समझ में आ गया होगा। अब एक चीज देखिए, परिधि बटे व्यास बराबर पाई, ठीक, परिधि बटे व्यास बराबर पाई, ठीक है। अब देखिए परिधि बटे व्यास, व्यास मतलब diameter, और डी से डिनोट कर सकते हैं इसको, ठीक है, डी से डिनोट कर सकते हैं इसको, बराबर पाई। अब देखिए डी को, डी को टू आर लिख सकते हैं, डी और टू आर ये दोनों तो बराबर ही होता है, डी लिखिए या टू आर लिखिए, दोनों बराबर है। अब देखिए परिधि बराबर पाई, और ये डी भागा में है, यहाँ पे जाएगा तो गुना में आ जाएगा, ये डी यहाँ पे भागा में है, इस तरफ जाएगा। समीकरण अगर आप पढ़े होंगे या बेसिक सीरीज की सभी वीडियो आप अगर देख रहे हो तो उसमें मैंने समीकरण भी बताया है, तो डी अभी भागा में है, बराबर की इस तरफ गया तो गुना में हो गया, ठीक। अब देखिए अब एक चीज देखिए, यहाँ पे परिधि बराबर हो गया पाई गुना डी, पाई गुना डी। अब देखिए परिधि बराबर पाई गुना डी, डी के जगह पे टू आर लिख सकते हैं क्योंकि टू आर और डी दोनों बराबर है, तो डी के जगह पे लिख दीजिए टू आर, ठीक है। अब देखिए परिधि बराबर, इसको सही कर लेते हैं, टू पाई आर, टू को पहले लिख लिए, पाई को बाद में, फिर आर। तो देखिए परिधि बराबर टू पाई आर, ये क्या आ गया formula, क्या आ गया ये formula आ गया। जब भी परिधि निकालना रहेगा तो टू पाई आर करेंगे, मतलब दो गुना पाई गुना आर करेंगे तो परिधि आ जाएगा। ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए इस चीज को। जब परिधि निकालना रहेगा, परिधि, इस formula को नोट करिए, टू पाई आर मतलब दो गुना पाई गुना आर. ध्यान से देखिए, टू गुना पाई गुना आर, ये है formula परिधि का। जब भी परिधि निकालना रहेगा, जब भी परिधि निकालना रहेगा तो क्या करेंगे, एक सेकेंड, जब भी परिधि निकालना रहेगा तो टू पाई आर करेंगे। पाई का मान हमने कितना बताया, बाईस बटे सात, दो गुना बाईस बटे सात, पाई की जगह पे बाईस बटे सात लिखेंगे, और आर, आर मतलब radius मतलब त्रिज्या। तो जब भी आपको परिधि निकालने के लिए बोला जाएगा तो त्रिज्या आपको दिया जाएगा, त्रिज्या का मान दिया जाएगा। त्रिज्या का मान दिया चार तो यहाँ पे चार रख देंगे, पाँच दिया तो पाँच रख देंगे, छः दिया तो छः, सात दिया तो सात, मतलब त्रिज्या का मान आपको सवाल में दिया रहेगा, यहाँ पर आप रख दोगे और तीनों को गुना करने के बाद जो मान आएगा वही परिधि हो जाएगा, ठीक है। एक एग्जाम्पल करते हैं इस पे पहले। अब देखिए क्वेश्चन इस प्रकार से होगा, किसी वृत्त की त्रिज्या सात मीटर है तो परिधि ज्ञात कीजिए। तो परिधि का formula क्या होता है, परिधि बराबर टू पाई आर, ठीक है, टू पाई आर मतलब दो गुना पाई गुना आर, ठीक है, दो गुना पाई की जगह पे क्या लिखेंगे, बाईस बटे सात। देखिए पाई का मान बाईस बटे सात भी होता है, तीन दशमलव एक चार भी होता है, आपको जो सुविधा लगे वो आप प्रयोग करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बाईस बटे सात यूज किए, जहां जहां क्वेश्चंस में, क्वेश्चन में तीन दशमलव एक चार यूज करना रहेगा तो वो आपको बता दिया जाएगा कि पाई का मान तीन दशमलव एक चार लीजिए। अगर ऐसा नहीं लिखा रहे तो आप बाईस बटे सात ही लीजिए, ठीक है। जब तीन दशमलव एक चार लेना होगा पाई का मान तो वो क्वेश्चंस में लिखा रहेगा कि पाई का मान आप ये लें, ठीक है। कुछ नहीं लिखा है तो पाई का मान बाईस बटा सात ले लेना है। अब देखिए आर के जगह पे क्या लेंगे, आर मतलब त्रिज्या मतलब radius. देखिए सात मीटर दिया हुआ है त्रिज्या, तो यहाँ पे ले लेंगे सात।
त्रिज्या के जगह पे ले लेंगे सात। अब इसको गुना करिए, भागा करिए, जो करना करिए, सात से सात कट गया, बाईस दूनी चौवालीस और मीटर दिया गया था तो चौवालीस मीटर परिधि, परिधि कितना आ गया चौवालीस मीटर, यही आंसर हो गया। बहुत आसान है। जब परिधि निकालना रहे, परिधि निकालना रहे तो त्रिज्या दिया रहे तो परिधि बराबर टू पाई आर, ठीक है। तो two pi r, two pi तो कांस्टेंट है जिसका मान बाईस बटा सात होता है, आर का मान सवाल में दिया हुआ है, रख दिए, निकाल लिए, निकल गया आसानी से। अब चलिए आगे बढ़ते हैं वृत्त के क्षेत्रफल पे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है pi r square. Pi r square का मतलब हो गया पाई गुना आर गुना आर, ठीक है। जब भी आपको वृत्त का क्षेत्रफल निकालना रहेगा तो आप पाई आर स्क्वायर करोगे। आर का मान अगर दिया है, आर मतलब radius मतलब त्रिज्या, त्रिज्या का मान अगर दिया दिया होगा, दिया रहेगा तो आर के जगह पे आप उसका मान रख दो और क्षेत्रफल निकल जाएगा। एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये दूसरा एग्जाम्पल है अपना कि अगर वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो area निकालें, area बराबर वाट। देखिए वृत्त का जो है radius दिया गया है सात सेंटीमीटर, त्रिज्या दिया गया है सात सेंटीमीटर, निकालना है area, तो इस formula से निकालेंगे। area बराबर क्या होता है, वृत्त का area बराबर पाई आर स्क्वायर, मतलब पाई गुना आर गुना आर, ठीक है। पाई का मान कितना होता है बाईस बटे सात, आर का मान कितना लेंगे सात सेंटीमीटर गुना सात गुना सात, एक सात से एक सात कट गया, बाईस सत्तर एक सौ चौवन, और सेंटीमीटर में था तो सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि जब भी area निकालते हैं तो जो यूनिट होगा उसका स्क्वायर करेंगे, परिधि में स्क्वायर नहीं करेंगे। जैसे देखिए एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये area है इसलिए स्क्वायर दिए हैं यहाँ पे, तो एक सौ चौवन इस तरह से हो गया। अगर देखिए ध्यान से सुनिए, अगर आपके पास radius है, त्रिज्या है, तो आप क्षेत्रफल और परिधि दोनों चीज बड़ी आसानी से निकाल लोगे। क्षेत्रफल इस formula से और परिधि टू पाई आर वाले formula से। ये हो गया परिधि का और ये हो गया क्षेत्रफल का। तो अगर आर आपको दिया जाए तो बाकी चीज formula में पहले से है। पाई का मान तो पता है बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार, अधिकतर बाईस बटे सात ही हम लोग प्रयोग करते हैं। जब तक कहा नहीं जाए कि तीन दशमलव एक चार लीजिए तब तक बाईस बटे सात लेंगे, ठीक है। देखिए पाई का मान तो पता है, आर दिया रहेगा तो formula में रख देंगे तो परिधि और क्षेत्रफल दोनों निकल जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये हो गया सिंपल।
अब करेगा क्या, तो आपको सीधे सीधे त्रिज्या क्वेश्चंस में नहीं देगा, हर जगह कहीं कहीं दे देगा, कहीं कहीं सीधे सीधे नहीं देगा। तब आप क्या करोगे और कितने टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं उस पर आप ध्यान देते हैं। जब सिंपल त्रिज्या दिया रहे तो आप पाई आर स्क्वायर से क्षेत्रफल, टू पाई आर से परिधि निकाल लोगे, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से सुनिए, टाइप वन जो था, जो सिंपल, अगर आपको त्रिज्या दिया रहे तो परिधि और क्षेत्रफल दोनों ज्ञात कर सकते हो आप, ठीक है, वो टाइप वन हो गया। टाइप टू देखिए, अगर व्यास दिया रहे, diameter दिया रहे, तब आपको क्या करना है। एग्जाम्पल भी है यहाँ पे, किसी वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए ध्यान से सुनिए, वृत्त का अगर d बराबर अगर दिया हुआ है कितना, चौदह सेंटीमीटर, तो व्यास का आधा होता है त्रिज्या। देखिए परिधि और क्षेत्रफल निकालने के लिए हमको r चाहिए ही चाहिए, अगर नहीं दिया है तो जो कुछ भी दिया है उससे पहले हम r निकालेंगे, फिर परिधि या क्षेत्रफल जो निकालना रहेगा निकालेंगे। पहले लेकिन हम r निकालेंगे, जो जानकारी हमको सवाल में है उससे हमको पहले r निकालना होगा। अब देखिए d बराबर चौदह सेंटीमीटर है तो व्यास का आधा होता है त्रिज्या, r बराबर क्या होता है d बाय टू, तो d कितना है चौदह सेंटीमीटर बटा टू करेंगे, मतलब व्यास का आधा त्रिज्या, तो r अगर निकालना है d से तो d बाय टू करेंगे, चौदह बटा दो करेंगे तो सात सेंटीमीटर हो गया, r बराबर कितना हो गया सात सेंटीमीटर, ठीक है। अब अगर हमको r पता है तो परिधि और क्षेत्रफल बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। परिधि निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, टू पाई आर formula लगाएंगे, और क्षेत्रफल निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर से निकाल लेंगे। तो टू पाई आर, टू गुना बाईस बटा सात गुना आर के जगह पे सात सेंटीमीटर रखेंगे, और क्षेत्रफल निकालने के लिए बाईस बटा सात और आर के जगह पे सात रखेंगे, मतलब सात गुना सात। तो इसको सॉल्व करके परिधि आ जाएगा, इसको सॉल्व करके क्षेत्रफल आ जाएगा। बहुत ही आसान है। अगर d दिया रहे तो पहले d का आधा करके त्रिज्या निकाल के आप सवाल को सॉल्व करिए, ठीक है। अब चलिए तीसरा टाइप, अगर आपको परिधि दिया रहे और क्षेत्रफल मांग दे, परिधि दिया रहे और क्षेत्रफल मांग दे। अब ध्यान से सुनिए, किसी वृत्त, देखिए टाइप थ्री जो है, परिधि दिया रहे और क्षेत्रफल मांग रहा हो, परिधि दिया रहे और क्षेत्रफल मांग रहा हो, तो सवाल देखिए, किसी वृत्त की परिधि चौवालीस सेंटीमीटर है और क्षेत्रफल निकालना है। परिधि क्षेत्रफल निकालना रहे या परिधि निकालना रहे तो हमको त्रिज्या चाहिए, radius चाहिए, आर चाहिए, ठीक है। तो जो कुछ भी जानकारी दिया हुआ है उससे पहले हमको त्रिज्या निकालना है, इस बात का आप हमेशा ध्यान रखिए। परिधि दिया हुआ है, क्षेत्रफल मांग रहा है, पहले हम आर निकालेंगे, radius निकालेंगे। कैसे, देखिए परिधि दिया है तो लिख लेंगे परिधि बराबर जितना दिया है चौवालीस, ठीक है। अब परिधि का फॉर्मूला लिखिए, परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर, ये आपको याद करना होगा। टू पाई आर परिधि का फॉर्मूला कितना है, चौवालीस। पाई का मान यहाँ पर रखिए, पाई का मान कितना, बाईस बटे सात गुना आर बराबर चौवालीस, ठीक है। अब देखिए आर बराबर क्या हो जाएगा, ये चौवालीस लिख लीजिए, ठीक। समीकरण अगर आपने पढ़ा है, पिछली वीडियो देखा है। अब देखिए चौवालीस, ये सात नीचे में है, भागा में है, ऊपर चले जाएगा गुना में, बटे दो और बाईस जो है ऊपर है तो बराबर के उस तरफ जाएगा तो नीचे में आ जाएगा, मतलब भागा में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए बाईस दूनी चौवालीस, इस दो से ये दो कट गया, बच कितना गया, सात सेंटीमीटर। तो त्रिज्या बराबर कितना आ गया, आर बराबर आ गया सात सेंटीमीटर, ठीक है। अब आर जब हम निकाल लिए हैं तो अब क्षेत्रफल निकालना बहुत आसान है। area बराबर क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, पाई का मान कितना, बाईस बटे सात, आर के जगह पे सात ले लेंगे, मतलब सात गुना सात, एक सात से एक सात कट गया, बाईस सत्ते एक सौ चौवन सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। area जब भी रहेगा तो यूनिट में स्क्वायर लगाएंगे, ठीक है। तो परिधि दिया था तब भी हम पहले आर निकालें फिर क्षेत्रफल निकालें। कहने का मतलब है परिधि पूछे या क्षेत्रफल, हमको आर चाहिए। अगर आर नहीं दिया है, इसके अलावा कुछ दिया है तो पहले हम आर निकालेंगे फिर परिधि या क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है। तो टाइप थ्री ये हो गया। अब टाइप फोर जो आखिरी है, अगर क्षेत्रफल दिया रहे और परिधि मांग दे, ठीक है। टाइप फोर देखिए, क्षेत्रफल दिया हुआ है, परिधि मांग रहा है, परिधि मांग रहा है तो हमको त्रिज्या चाहिए, लेकिन सवाल में त्रिज्या नहीं दिया हुआ है, क्षेत्रफल दिया हुआ है, तो पहले हम त्रिज्या निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, क्षेत्रफल दिया हुआ है तो लिखेंगे वृत्त का क्षेत्रफल बराबर जितना दिया हुआ है एक सौ चौवन, ठीक है, एक सौ चौवन, ठीक है। वृत्त का क्षेत्रफल का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन, ठीक है। अब देखिए पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात गुना आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन, आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा एक सौ चौवन और ये सात नीचे में है तो सात ऊपर में, बाईस ऊपर है तो बाईस नीचे। समीकरण अगर आपने पढ़ा है तो आपको समझ में आएगा, नहीं पढ़ा है तो वो वीडियो आपको देखना चाहिए समीकरण वाला। अब देखिए इससे इसमें भागा देते हैं, ग्यारह से ग्यारह दूनी बाईस, इसमें ग्यारह से दीजिए ग्यारह काम ग्यारह, ग्यारह चौके चौवालीस, फिर दो से दीजिए दो सतह चौदह, आर स्क्वायर बराबर हो गया सात गुना सात, आर बराबर हो जाएगा अंडर रूट सात गुना सात बराबर सात। तो देखिए सात सेंटीमीटर स्क्वायर था तो आर बराबर आ गया सात सेंटीमीटर। अगर त्रिज्या आ गया है, परिधि निकालना है तो परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर।
तो दो गुना बाईस बटे सात और आर के जगह पे रख देंगे सात, सात से सात कट गया, चौवालीस सेंटीमीटर आंसर। तो ये चार टाइप है जो कि इम्पोर्टेंट है, आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करिए, फिर से हम इस पे देखेंगे कि और एग्जाम्पल हो सके तो मैं बताऊंगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।